स्वागत है आप सभी लोगों का आप किस मोटिवेशनल चनल में मैं सौरब शुक्ला आपको हर दिन देता हूँ मोटिवेशनल वीडियोज शाम 6 बजे यदि अभी तक आपने मेरा चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरन सब्सक्राइब कर लिजे और साथी साथ कॉमेंट करके भी बताईएगा कि वीडियो कैसा लगा जो होता है अच्छे के लिए होता है इस लोगडाउन के पीरेट में कई लोगों की इंकम रुक गई तो कई लोगों की जिंदगिया रुक गई बहुत सारे लोग परिशान घूम रहे हैं लेकिन यकीन मानिये जो होता है अच्छे के लिए होता है मेरे साथ बहुत सारी अच्छी चीजे इन दिनों में घटित हुई है जब भी कोई बात घटना या परिणाम हमारे मन का ना हो तो हमें चिंता नहीं करनी चाहिए हो सकता है कि अभी आपको बुरा लग रहा हो पर इसके परिणाम यदि भविश में सही आ गए तो आप सोचेंगे और पाएंगे कि इससे बहतर कुछ भी नहीं था ये तो आपके लिए सबसे अच्छा था और ये मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि कई बार आपके साथ ऐसा experience हुआ होगा कि जो आपको पहले बुरा लगा होगा वही बाद में अच्छा लगने लगा होगा बैड लग नाम की इस दुनिया में कोई चीज ही नहीं होती क्योंकि जो होता है अच्छे के लिए होता है आज हमारे साथ जो भी हो रहा है बुरा हो रहा है अच्छा हो रहा है यकीन मानिये सब कुछ अच्छा हो रहा है गीता में भी तो लिखा है जो हो रहा है अच्छा हो रहा है जो होगा वो भी अच्छा होगा तुम अतीत का पश्यताप ना करो बविश्य की चिंता मत करो वर्तमान चल रहा है क्रश्न जी ने ये बात कही है तो हमें चिंता करने की क्या बात है यदि हम ये मानते हैं कि जो होता है अच्छे के लिए होता है तो प्रकती से हमें वही वापस मिलता है और सच में हमें हर चीज में हर घटना में कोई ना कोई अच्छाई मिलने लग जाती है जैसे देखिए लॉक्डाउन की इस पीरियड में पर्यावरण भी जो प्रदूसित था वो कितना बेतर होना शुरू हो चुका है एक बात याद रखेगा चाहे कितनी भी मुश्किल और नकरात्मक परशितिया हो उसमें कुछ ना कुछ पॉजिटिव निकल ही आता है और जब आप पॉजिटिवनेस महसूस करने लगते हैं तो यकीन मानिए आपको समखलने के लिए यही पॉजिटिवनेस आपको एनरजी देता है होता क्या है कि जब हम प्राबलम में होते हैं तो सिर्फ प्राबलम के बारे में सोचते हैं solution नहीं सोचते क्योंकि उस वक्त केवल वो tension ही दिमाग में रहती है लेकिन फिर बाद में जब हम शान्त दिमाग से सोचते हैं तो लगता है कि तब ऐसा भी तो कर सकते थे लेकिन उस वक्त सुझा ही नहीं यकीन मानिए आपकी बुरी प्रस्थितियों में जो होता है अच्छे के लिए होता है का जो यह विश्वास है यही काम आएगा क्योंकि जब आप घबराएंगे तो यह आपको लड़ने की ताकत देगा समस्या का हल निकालने के लिए आपको motivation देगा मैं आपको एक कहानी बताता हूँ एक बार क्या हुता है एक बाहरी इंसान किसी गाओं में रहने के लिया आता है।सके साथ एगोड़ा होता है 17 साल का लड़का होता है वो एक जगह लेता ही किरायसे वहां पर रहना शुरू कर देता है। उसकी सोच थोड़ा सा डिफ्परेंट थी गाउवालो से, एक दिन क्या हुआ कि उसका घुरा भाग जाता है, खाबर पहुची गाउवालों तक गाउवालों को जब पता चला कि भाई इसका घुड़ा भाग गया है तो उनको भी दुख हुआ कि भाई ये जो बाहरी आदमी था तो ये तो सिर्फ घुड़े के साथ और अपने छोटे से बच्चे के साथ ही आया था 18 साल के बच्चे के सा गाउवालों ने सोचा कि चलो चलते हैं उस बाहरी इंसान के पास और उसको चलके सांतोना देते हैं सांतोना देने गए और कहा ये तो बहुत बुरी किस्मत थी आपकी बहुत बैट लग था कि आपका घुड़ा चला गया तो जो बाहरी इंसान था वो कहता है कि पता नहीं गोड लग भी हो सकता है पैलक भी हो सकता है अगले दिन क्या होता है कि घोड अपने साथ एक घोडी को लेकर अलता है जैसे यो गोड़ी को लेकर आता है तो गोड़ा अच्या लगता है गोड़ा खुश होते हैं कि चलो ठीक है इसका नुक्सान नहीं हो आया बल्कि फादा होगा यह तो घोड़ी को लेकर आ गया अगले दिन पहुंचते हैं उसके पास और कहते हैं कि बाई चलो बदाईयो यह तो गुड लग है यह गोड़ा अकले गया था और गोड़ी लेकर आ गया है अब तो मज़ई आ गया आपको तो उसने बोला कि यह गुड लग भी हो सकता है और बैड लग भी हो सकता है तो जो गाउवाले होते हैं वो कहते हैं कैसा इंसान है अभी तो कह रहा है कि बैड लग और्सका है और मränक्तो होसक्ता है अगले जिन वो कोशिश करता है कोडरी में की कोशिश करता है ले当 चड़ते चड़ते अब करने के तो ऊठै एक सा खुट थ तो कर गया। और वाले फिर उसके पास पहूँचे उस बाहरी इंसान के पास कि और बड़ा भाथ है आठे की बिटे का पैक टूट गया तो वो कहता है कि मुझे नहीं पता यह बैट लख है या गुड़ लख है तो गाउओं वाले कहते कैसा आधमी इसके बिटे का पैक तूढ गया है और कह रहा है कि यह गुड़ लग भी हो सकता है जिनकी उम्र 18 वर्ष से उपर है उन सभी को युद्ध के लिए बुलाया जाता है और उस तूटे हुए पैर की वज़े से उस बाहरी इंसान का लड़का बच गया जो की युद्ध में मारा जा सकता है अब गावालों ने सोचा अब नहीं जाना क्योंकि वो भी समझ चुके थे कि जो भी घटना घट रही है उसको मैनेज करना सीखना पड़ता है सोच लगाना पड़ता है कि जो बुरा हुआ उसे अच्छे में कैसे बदला जा सकता है आज को सित्या विप्रीत है हो सकता है कुछ अच्छा हो रहा हो हो सकता है कि आप जिसे बैड लख समझ रहे हैं यही आपका गुड लख हो एक ही बात बोलना चाहता हूँ जो होता है अच्छे के लिए होता है बात पसंद आई है तो लाइक करें कॉमेंट करें शेयर करें सौरब शुक्ला साइनिंग आउट कॉमेंट में बताइएगा कि आंगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए